सात लाख सत्रह हजार रुपये की spelling क्या होती है और सात लाख सत्रह हजार रुपये को cheque par लिखने का सही तरीका क्या होता है, ये हम आज इस वीडियो में सीखेंगे। सात लाख सत्रह हजार रुपये को english में हम 717000 रुपीज कहते हैं और अगर हम अकाउंट पे चेक देना चाहते हैं तो चेक के सबसे ऊपर कॉर्नर में हम account payee only लिखेंगे। फिर जहां पर पे एबीसी नेम लिखा हुआ है वहां पर आप उस पर्सन या कंपनी का नेम लिखेंगे जिससे आप चेक देना चाहते हैं। नीचे आप लिखेंगे 717000 Rupees only और इसकी spelling होती है S E V E N seven L A K H lakh S E V E N T double E N seventeen T H O U S A N D thousand R U P double E S rupees O N L Y only. और उसके नीचे सात लाख सत्रह हजार रुपये मात्र लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप हिंदी या english किसी एक भाषा में ही चेक भरें। और राइट हैंड साइड में जो बॉक्स दिया हुआ है उसमें सात लाख सत्रह हजार रुपये को अंकों में लिखना है, जिसके लिखने का तरीका है सात एक सात, फिर तीन बार आपको जीरो लगानी है और नीचे जहां आपका नाम लिखा है वहां उस नाम से ऊपर आपको अपने सिग्नेचर करने होते हैं।
ऐसे ही और वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आया है तो हमारी वीडियोस को लाइक करें। आपके लाइक हमारे लिए बहुत मायने रखते हैं।